पिछले 10 दिनों में 9 बार पेट्रोल और डीजल के भाव बढ़ चुके हैं। आज भी पेट्रोल और डीजल के दामों में 80 पैसे का इजाफा हुआ है और इसी को लेकर के Congress पार्टी लगातार प्रदर्शन कर रही है। आप देख सकते हैं Congress के लीडर Udit Raj जी यहाँ पर हैं, शुभ्रांशु राय जी यहाँ पर हैं और ये लोग यहाँ पर लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपके पास आती हूँ शुभ्रांशु जी। सर, ये बताइए कि लगातार पेट्रोल और डीजल के भाव बढ़ रहे हैं, गैस के भाव बढ़ रहे हैं, ऐसे में आम जनता क्या करेगी?
देखिए मैडम, दो तीन बड़ी बड़ी बातें बिल्कुल क्लियर है। जब से सरकार ने चुनाव जीता है, इस सरकार का एकमात्र एजेंडा हो गया है कि हम आम जनमानस की बात को सुनेंगे ही नहीं। एक वक्त होता था जब क्रूड ऑयल 135 140 के डॉलर के पर बैरल के रेट पे होता था और तब देश में पेट्रोल और डीजल 60 और 70 रुपए मिलता था। आज 100 डॉलर के रेट पे है और पेट्रोल और डीजल 100 का आंकड़ा पार कर चुका है। गैस प्राइस की कीमत 400 रुपए से बढ़ाकर 1000 रुपए कर दी गई है। जरा सोच कर देखिए कि लोगों की इनकम कोरोना के बाद खत्म हो गया है और जन विरोधी ये मोदी सरकार अपनी कीमतों को बढ़ाए जा रही है। अगर आपको याद होगा तो अभी आजकल हवाला दिया जा रहा है कि यूक्रेन की लड़ाई की वजह से तेल और गैस की कीमतें बढ़ रही है। नहीं, ये धोखा है, क्योंकि आज से ठीक 18 दिन पहले मोदी सरकार ने प्रचारित किया था कि रसिया से हमारे को 27% सस्ता कच्चा तेल मिल रहा है। तो अगर वो मिल रहा है तो क्या सिर्फ वो प्रोपेगेंडा था?
अच्छा सर, एक और सवाल है कि इससे पहले तो राहत दी थी ना सरकार ने लोगों को, और अब तो इंटरनेशनल भी तेल के दाम बढ़ रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि सरकार पे भी बोझ पड़ रहा हो?
मैडम, अगर राहत दी थी तो तमाम सारी चीजों के बावजूद झूठा प्रचार तो ना करे। यही तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि 18 दिन पहले मोदी सरकार और उनके प्रचार तंत्र की मिनिस्ट्री ने ये बताया हिंदुस्तान के लोगों को हमें कच्चा तेल इस युद्ध के दौर में भी 27% सस्ता मिल रहा है, लेकिन उसका बेनिफिट नहीं दिया जा रहा है। आज आदमी की कीमत, आज आदमी के इनकम घट गई है, लेकिन ये सिलेंडर 1000 रुपए का पार हो गया। कोई गरीब मानुष कैसे अपने घर के दो वक्त का भोजन जलाएगा? आज अगर हम लोग नौकरी करने निकलते हैं, मोटरसाइकिल का तेल कहां से भरवाएगा? सरकार की ये जिम्मेदारी होती है कि वो सुनिश्चित करे कि हर व्यक्ति को भोजन के साथ साथ वो बेसिक संसाधन जिससे उसकी जिंदगी चल बसर कर सकती है वो सस्ती रहे। आज हर चीज में प्रचार प्रसार कर रहे हैं, झूठ का प्रोपेगेंडा दिखाया जा रहा है। अभी 3 दिन पहले रिपोर्ट आई कि 6 लाख करोड़ का बैंक घोटाला हो गया। वो पैसा कहाँ गया? वो पैसा क्या सिर्फ आप गरीबों से वसूल करोगे? सिलेंडर की कीमतें बढ़ा के वसूल करोगे? पेट्रोल और डीजल 100 रुपए पार करके आप वसूल करोगे? आप खुद देखिए कि क्या जनमानस त्रस्त नहीं हो गया? और इसके बावजूद ये जो हिटलर शाही वाली नरेंद्र मोदी की सरकार है, इन्होंने कान में तेल डाल दिया इन चारों राज्यों के चुनाव को जीतने के बाद कि अब हमें अब आम जनता के बारे में सुनना ही नहीं है। अब बताइए इसमें हम क्या करें? अब हमारे पास क्या विकल्प है? एक आंदोलन।
आम आदमी के पास क्या विकल्प है सर? आपको क्या लगता है कोई विकल्प है आम आदमी?
मैडम, ये आम आदमी ही आपके सामने खड़े हैं। आप समझिए, भारतीय राष्ट्रीय Congress का मतलब ही होता है आम आदमी पार्टी, जो गरीब से गरीब, कुचले से कुचले, सबसे निचले पायदान पे जो व्यक्ति खड़ा है उसके यहाँ से अपनी जिंदगी शुरू करते हैं। उन सबके लिए अगर कोई सामूहिक संगठन है उसका नाम होता है भारतीय राष्ट्रीय Congress. और ये जो धरना प्रदर्शन किया जा रहा है ये हमारी संस्था है कर्मचारी कामगार Congress, जिसको हम kkc कहते हैं। ये जितने अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लोग हैं, हम और आप भी वो तमाम लोग जिनको सरकारी तनख्वाह नहीं मिलती, सरकारी पेंशन नहीं मिलती, प्राइवेट नौकरी वाले, कॉन्ट्रैक्चुअल नौकरी वाले, सिक्योरिटी गार्ड से लेकर स्ट्रिंगर से लेकर आप जितने भी कॉन्ट्रैक्चुअल हैं, बस वाले, ऑटो वाले, ये सब लोग इस संस्था के तहत आते हैं। सबसे ज्यादा अगर आज कमर किसी की तोड़ी जा रही है तो उसी गरीब और कमजोर आदमी की तोड़ी जा रही है जिसकी आवाज।
तो आप लोग ये क्या मांग कर रहे हैं कि लोन और ब्याज पे दे दो?
मैडम दौर आ गया। आप ये बताइए कि 100 रुपए लीटर और 110 रुपए, 115 रुपए लीटर कुछ शहरों में पेट्रोल की कीमत हो, कैसे कोई खरीदेगा? अब तो आलम यही है कि कैसे जैसे तैसे आपने गाड़ी खरीद ली, अब आज आपको अपना तेल खरीदने के लिए सरकार से लोन लेना पड़ेगा, विकल्प तो यही बचता है।
Udit Raj जी, ये बताइए कि क्या लग रहा है कि उस समय क्यों राहत मिली थी और अब एक बार फिर से क्यों बढ़ने शुरू हो गए हैं तेल?
Congress पार्टी ने फैसला किया है कि आज पूरे देश के अंदर गैस सिलेंडर को लेकर के चाहे घर के सामने चौराहे पर माला फूल से इसका स्वागत किया जाए, क्योंकि यह हमारा तरीका है महंगाई के विरोध। यह जो प्रोटेस्ट है आज असंगठित कामगारों कर्मचारी Congress की तरफ से है। हमारे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष संजय गाबा जी हैं, अभी हमारे प्रवक्ता हैं, उन्होंने अपनी बात को कही है। एक सवाल आपने पूछा कि सरकार ने राहत दिया है, तो कौन सा राहत दिया था? कोई राहत नहीं दिया था। पहले ही डीजल पेट्रोल बहुत महंगा कर दिया था और चुनाव 4 राज्यों में जीतने का तोहफा देश की जनता को मोदी सरकार ने डीजल, गैस, पेट्रोल के दामों से बढ़ा करके दिया है। अब जनता को भी सोचना चाहिए कि अगर उनको यह तोहफा दे रही है सरकार तो जिताते जाएं। हमारा यह है कर्तव्य, हमें बताना है। और जबकि चुनाव तक इसको रोका गया था, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल का दाम सस्ता हुआ है और यही जब गैस सिलेंडर 400 रुपये प्रति सिलेंडर हुआ करता था तो जंतर मंतर पर भाजपा वाले कैसी नाचते थे, वहां पर 1000 रुपये आज हो गया है। और ये कहते हैं कि महंगाई महंगाई नहीं है, हिंदू और मुसलमान का जो झगड़े में पूरे देश को झोंक दिया गया है, लोग पाखंड में फंस गए हैं और नफरत के शिकार हो गए हैं, इसलिए उनकी जो बुनियादी सुविधाएं हैं वो खत्म हो रही हैं। उसके बावजूद में लोग संगठित नहीं हो पा रहे हैं। और इस देश के अंदर
Congress संगठित हो पा रही है।
Congress की अपनी अलग बात है, लेकिन जनता की जहां तक बात है, जनता के मुद्दों को तो Congress ने उठाया ही। अब जनता ने Congress ने नौकरी दिया, Congress ने सरकारी संस्थान खड़े किए, Congress ने सामाजिक न्याय की बात करी, Congress ने सभी वर्गों को ध्यान दिया, Congress ने महंगाई रोका, तो Congress ने जनता को तो दिया। वो संगठन की बात अलग है, लेकिन जनता को राहत देने की बात जहां तक आती है Congress सरकार ने ही दिया। दलितों का उत्थान, पिछड़ों का उत्थान Congress ने ही किया।
तो अब लग रहा है कि सरकार को कुछ करना चाहिए, बड़ा कदम उठाना चाहिए राहत देने के लिए।
एक्चुअली क्या है कि देश में दो ही लोग सरकार चला रहे हैं और जब तक ये चुनाव जीतते जाएंगे तब तक इनको असर ज़्यादा नहीं पड़ेगा, लेकिन हम अपना कर्तव्य निभा रहे हैं और जनता को भी सोचना पड़ेगा। जो नफरत है, जाट बनाम अन्य जातियां, हिंदू बनाम मुसलमान और गुजरात बनाम कुछ, इस तरह से जो देश के लोगों को लड़ा लड़ा करके, बांट बांट करके और पूंजीपतियों के पैसे का इस्तेमाल करके, मीडिया को अपने कंट्रोल में करके मतदाताओं को, लोगों को जो भ्रमित किया है, बहुत दिन तक नहीं चलेगा और जब ये जाएंगे तो हमेशा के लिए जाएंगे।
तो देश भर में पेट्रोल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं और राजधानी Delhi में अगर बात की जाए तो आज जो पेट्रोल के दाम है वो 101 रुपीज़ 81 पैसे तक पहुंच चुके हैं। वहीं जो डीजल के दाम हैं वो 93 रुपीज़ 07 पैसे तक के पहुंच चुके हैं। यानी कि रोज़ाना जनता पर ये मार है और इसी के चलते पूरे देश में Congress पार्टी विरोध प्रदर्शन कर रही है। लगातार Delhi में भी अलग अलग जगह पर Congress का प्रदर्शन चल रहा है। उनकी मांग है कि जो जनता है उस पर ये जो बोझ पड़ रहा है लगातार, उसकी सुनवाई की जानी चाहिए। कैमरा पर्सन निखिल रस्तोगी के साथ इला कासमी, ABP news, Delhi.